हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने YouTube channel fashion CAD tech guide में एक बार फिर से स्वागत है। फ्रेंड, आज मैं आपको बताऊंगा रूल लाइब्रेरी के द्वारा किस तरीके से grading करते हैं और रूल लाइब्रेरी को यूज करने के लिए और रूल बनाने के लिए, रूल लाइब्रेरी बनाने के लिए न्यू फाइल मैं आपको दो तरीके बताऊंगा और उसको किस तरीके से यूज करना है। आज के डेट में आपको काम करने के लिए हार्ड वर्कर नहीं बल्कि स्मार्ट वर्कर होना पड़ेगा, तभी आप इस समय सर्वाइव कर पाएंगे। अभी जैसे कि आप देख पा रहे हैं, यहाँ में फ्रंट बैक ये सब बना हुआ है। मेरा फ्रंट मैंने लिया और जो जो यहाँ नंबर शो कर रहा है वन, तो यहाँ से वन पे क्लिक करके यहाँ किया, कुछ नहीं है ये, और ये क्लिक करके दो नंबर पे क्लिक किया, ये तीन नंबर पे क्लिक किया। फर्स्ट जो हमारा नंबर जो शो कर रहा है यहाँ से ये क्लिक करके ये चार नंबर पे, ये ये पाँच नंबर पे, छः सात आठ नौ दस, ये मेरा दस हो गया, ग्यारह बारह तेरह चौदह, इस पर जीरो जीरो है तो ये नहीं करेंगे। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से मेरा यह grading हो गया। वो देखकर लग रहा है ना ये मैजिक है कोई, बट ये मैजिक कोई नहीं है। ये हमारा रूल जो है, रूल लाइब्रेरी का कमाल है। इसको किस तरीके से बनाते हैं और किस तरीके से यूज करते हैं वो मैं आपको दोनों तरीके से बताऊंगा। आप जैसे यहाँ पे पॉइंट नंबर देख रहे होंगे, ये पॉइंट नंबर मैंने पहले आपको बताया था कि इसको बंद करके रखते हैं। इसको शिफ्ट टेन जब दबाएंगे तो इसमें पॉइंट नंबर जो ये शो करता है, इसी को कंटोर्स में ये जा कर के इसी को ऑन और ऑफ करना होता है। अभी जैसे मैंने ऑफ कर दिया तो ये ग्रेड रूल उसी से बनता है। तो मैं दो तरीके से बताऊंगा किस तरीके से हमारा ये ग्रेड रूल बनता है। सबसे पहले मैं यहाँ से एक फाइल ओपन कर लेता हूँ जो पहले से है मेरा grading किया हुआ। आप जैसे कि देख पा रहे होंगे ये ये देखिए इस तरीके से ग्रेड रूल ये पहले से grading किया हुआ है। तो इसको हम क्या करते हैं कि सबसे पहले इसको बनाने के लिए grading फर्स्ट तरीका जो है ये है हमारा, यहाँ से grading में जाएंगे। grading में जाने के बाद यहाँ रूल लाइब्रेरी है, रूल लाइब्रेरी में जा कर के यहाँ Create न्यू रूल लाइब्रेरी इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करेंगे तो हमारा कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल जाएगा। उसके बाद जिस पीस पे करना है इस पीस पे मैंने क्लिक किया और यहाँ पे मैं करूँगा Create न्यू रूल। ये जो हमारा है न्यू रूल लाइब्रेरी ये बनाता है, ये Create न्यू रूल बनाता है। तो यदि मुझे कोई बीच में गड़बड़ हो गया या कुछ नहीं करना है या दूसरा इसी फाइल में बनाना है रूल, तो मैं यहाँ से इससे करूँगा। और न्यू जो हमें लेना है, न्यू रूल बनाना है, Create न्यू रूल, तो इस पर क्लिक करेंगे और ये मैं फ्रंट है तो इसको फ्रंट में लिख देता हूँ, फ्रंट। और ये जो है हमारा इसको क्रिएट करके ये बैक लिख देता हूँ, बैक। अब देख पा रहे होंगे इस तरीके से ये बैक हो गया। और मैं और पार्ट पे उतना करने समय ज़्यादा आपका नहीं लूँगा क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, क्योंकि और भी तरीके मुझे बताने हैं। तो इस तरीके से मैंने दो क्रिएट कर लिया और इसको मैं कॉपी, इसको पहले मैं यहाँ रूल फाइल को मैं सेव कर लेता हूँ। देखिए यहाँ से, अरे ये जो है ये सेव का ऑप्शन है, ये बॉटम के नाम से ये सेव है, तो मैं इसी बॉटम के नाम से ही मैं सेव कर देता हूँ। और दूसरा एक और तरीका है इसको सेव करने का, ग्रेड रूल में जाके, यहाँ grading में जाके रूल में जाने के बाद यहाँ एक्सेल यूटिलिटी पे जाएंगे और एक्सपोर्ट लाइब्रेरी टू एक्सेल, इस पे जब हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमें डेस्कटॉप पे मैं कर देता हूँ। यहाँ पे मैं बॉटम 416 था तो 416 मैं लिख दूंगा, ओपन कर दिए। और यहाँ पे सिर्फ मैं 416 डाल देता हूँ, वो 418 है, सॉरी 418 मैं डाल देता हूँ। और ओके मैंने कर दिया, ये मेरा सेव हो गया। मैं इसको सभी को कॉपी करता हूँ, कंट्रोल सी, और यहाँ से मैं न्यू कर देता हूँ और यहाँ पेस्ट कर देता हूँ दोबारा से, ताकि वो फाइल मेरा ना छिड़े। अब मैं यहाँ ये पूरा ले करके और इसको ग्रेड पे जा कर के यहाँ क्लियर grading, ऑल क्लियर, जिस जो जो मेरा सिलेक्ट है इसका ये ऑल सिलेक्टेड पीस करंट करूँगा तो एक होगा, ये ऑल सिलेक्टेड पीस से जो सिलेक्ट मैं किया हूँ इसका grading ख़त्म हो जाएगा।
अब इस तरीके से हमारा ये हो गया। हम grading में दोबारा से जाते हैं और ये रूल फाइल पे अब दो तरीके से हम कर सकते हैं, या तो यहाँ से हम इंपोर्ट लाइब्रेरी फ्रॉम एक्सेल यहाँ से मैं कर सकता हूँ। ये बॉटम सोलह मैंने गलती से डाल दिया था वो है, तो यहाँ से ये करके और ओपन कर दूँगा, ओके कर दूँगा। ये देखिए इस तरीके से मेरा रूल आ गया। इसमें दो है, या इसका और एक तरीका है, मैं इसको क्लोज करता हूँ। यहाँ से grading पे रूल पे मैं गया, क्योंकि लाइब्रेरी मैंने सेव किया था, तो यहाँ रूल लाइब्रेरी में जाऊँगा, ओपन रूल लाइब्रेरी, और यहाँ से मैंने बॉटम या अठारह पे सेट किया था, इसको ओके कर दूँगा। ये देखिए मेरा रूल आ गया। अब रूल आ गया तो यहाँ पे इसमें मैं फ्रंट सेलेक्ट कर लिया और यहीं पे वो नंबर की फिर ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि यहाँ देखिए एक दो तीन ऐसे करके ये सोलह नंबर तक है, तो सोलह नंबर तक है। अब इसमें सेम उसी का है तब तो ये मेरे को पता चल जा रहा है कि हाँ कहाँ ये यूज होगा। इस कंडीशन में तो मैं पता चल जाएगा। यदि आपको देखना है तो किस तरीके से ये हमें पता चले, यहाँ पहले एक बार अप्लाई पे क्लिक करेंगे, अप्लाई रूल, और इसे करने के बाद मैं यहाँ पे एक नंबर जो हमारा है ये शिफ्ट एफ टेन में जा कर के ये पॉइंट नंबर पे मैं क्लिक कर देता हूँ, तब मुझे पता चलेगा। ये देखिए एक नंबर है, तो ये एक नंबर का मैं लेके और ये क्लिक कर देता हूँ। यहाँ कोई रूल नहीं लगा हुआ है। ये दो नंबर पे यहाँ क्लिक करता हूँ, जो जो होगा यहाँ पे ये तीन नंबर पे करता हूँ। पहले आपको ये डी वाई में क्लिक करना है फिर एक्स में, नहीं तो ये ऐसे में करके और दूसरे में क्लिक करूँगा तो ये छोड़ देगा, अनसेलेक्ट हो जाएगा। तो एक पहले डी वाई को सिलेक्ट करने क्लिक करना है, उसके बाद कंट्रोल दबा के और डी एक्स को सिलेक्ट करना है, और ये फोर का है तो ये फोर पे पेस्ट कर देंगे, और ये फाइव वाला पहले डी वाई फिर डी एक्स और यहाँ ला के क्लिक कर देंगे। फिर यहाँ से कंट्रोल ज़रूर दबाना है दूसरा सेलेक्ट करने के लिए, नहीं तो एक ही हाईलाइट होगा, फिर रूल फाइल सही से नहीं लेगा। ये मैं यहाँ से क्लिक करके फिर ये ले लिया नाइन का, ये मैंने क्लिक करके ये ले लिया, और टेन का मैंने यहाँ से टेन का लिया, यही सेम टेन वाला यहाँ पे भी अप्लाई होगा।
और यहाँ पे भी देखिए इस तरीके से 11 का जो है हमारा 11 पॉइंट ये है तो यहाँ पे लेंगे। ट्वेल्थ जो है वो यहाँ पे है तो ट्वेल्थ यहाँ लेंगे। थर्टीन ये थर्टीन नंबर पे और फोर्टीन जो है ये फोर्टीन नंबर पे, ये इस तरीके से मेरा फ्रंट हो गया। इसमें जो हमारा फिफ्टीन और सिक्सटीन जो है ये जीरो जीरो है तो उसकी नीड नहीं है। ये जो हमारा है यहाँ पे कनेक्ट नहीं होगा तो इसको हम कनेक्ट कर देंगे, ये ऑटोमेटिक ये देखिए इस तरीके से मेरा grading हो जाएगा। तो एक तो ये तरीका है, बट इसमें क्या था, ऐसे ही बैक को भी हम कर देंगे। बैक का भी आपको दिखा देता हूँ। बैक पे मैंने क्लिक किया ये, और बैक में ये, ये देखिए बैक में यहाँ पे आ रहा है एक नंबर, एक नंबर यहाँ से हम चालू करेंगे ये, और ये दो नंबर, तीन नंबर, उसके बाद है पाँच नंबर, फिर है हमारा छः नंबर, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह और ये मेरा है तेरह, चौदह पे मेरी grading है। तो ये हो गया मेरा। और जो यहाँ पे हमारी grading है, कंट्रोल ये हो गया, और ये ये मैं यहाँ से इसको एक कर देंगे, डाट पे पॉइंट नहीं, डाट को काउंट नहीं कर रहा है तो। तो इस तरीके से मेरा इसमें तो हो गया, बट इसमें एक समस्या आती है यह कि हम सिर्फ इसी के लिए थोड़े ही बनाएंगे, grading रूल बनाएंगे तो इसके लिए नहीं बनाएंगे। हम अपना एक कैटेगरी के लिए यदि पैंट के लिए बनाएंगे तो हम पूरी पैंट के लिए बनाएंगे। तो ये यहाँ पे ये प्रॉब्लम Create करेगा। या आप में एक चीज़ यहाँ पे देख के कर सकते हैं, यदि अब जैसे एक नंबर ये बॉटम पे है, सिर्फ यहाँ पे वाई में है, और हमेशा ये ध्यान रखें कि एक ही लाइन में यदि हम हॉरिजॉन्टल पैटर्न रख के ग्रेड रूल बना रहे हैं तो पैटर्न जब हम रखेंगे तो हॉरिजॉन्टल ही रख के करेंगे, और तभी जाके अब एक नियम अपना खुद बना लीजिए कि आप किस तरीके से रहना। वर्टिकल आप हमेशा रखते हैं तो वर्टिकल रखें, हॉरिजॉन्टल रखते हैं तो हॉरिजॉन्टल रखें।
तो यहाँ पे जो हमारा है, जैसे यहाँ पे मैंने पाँच सूत का दिया है तो ये वाला यहाँ से लेकर सकते हैं। तो ये आप देख करके भी कर सकते हैं क्योंकि आपको वैल्यू यहाँ दिख रहा है कि किधर किधर एक्स में और वाई में क्या वैल्यू है। एक तो ये तरीका हो गया। दूसरा मैं आपको तरीका बता देता हूँ। यदि आपको कोई समझ में नहीं आ रहा हो तो आप प्लीज़ कमेंट्स करना कि क्या समझ में नहीं आया। तो मेरी कोशिश होती है कि पूरे डिटेल में बताऊँ। और फ्रेंड्स, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। नेक्स्ट जो हमारा तरीका है वो मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से हम ग्रेड रूल बनाएंगे, रूल लाइब्रेरी, और उसका किस तरीके से यूज करेंगे। तो सबसे पहले मैं एक फाइल ओपन कर लेता हूँ और जैसे कि मैं एक ये शर्ट ओपन कर लेता हूँ। शर्ट और पैंट इसमें, बट मैं शर्ट ही सिर्फ लेता हूँ। ये देखिए, बाजू और एक फ्रंट, ये मैं ले लेता हूँ। ये मेरा हो गया। इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ से कोई चीज़ नहीं छेड़ेंगे फाइल में हम अपने। इसको यहाँ पर मैं कर लिया। अब यहाँ से हम न्यू रूल लाइब्रेरी बनाते हैं। ये हमारा न्यू रूल लाइब्रेरी है और ये मैं क्रिएट न्यू रूल पे क्लिक करता हूँ। सबसे पहले हम वही काम करेंगे जो पैटर्न बनाते समय करते हैं। तो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ नेक विड्थ पे और यहाँ पे ये मैं लिख देता हूँ नेक विड्थ और ओके कर देता हूँ। उसके बाद हमारा यहाँ है सिर्फ एक पॉइंट पे हम कर रहे हैं क्लिक और यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे लिख देता हूँ F R T neck drop. Short में लिखेंगे, नहीं तो यहाँ पे ज़्यादा लिखने का स्पेस नहीं मिलता है। उसके बाद हमारा ये होगा यहाँ पे एक्स शोल्डर, ये हो गया। उसके बाद हमारा ये एक शोल्डर हो गया, तो एक फ्रंट वगैरह ये मैं सेम ही ये दे देंगे क्रॉस में। मैं एक क्रॉस सेम ही मैं देता हूँ, तो इसमें जैसे देख पा रहे होंगे ये सेम ही है, तो इसकी कोई इशू नहीं है। ठीक है फ्रेंड, ने ये है हमारा चेस्ट। चेस्ट जो है हमारा ये, इसको हम लिख लेंगे चेस्ट। और ये यहाँ पे जो लिखेंगे वो हमारा बॉटम लिख देंगे, बॉटम। यहाँ पे जो हम लिख देते हैं लेंथ जो जहाँ पे रहेगा वो हम मेंशन करते जाएंगे। लेंथ हो गया ये, ये सेम ये लेंथ और इसका नेक विड्थ ये क्रॉस सेम यही रूल चलेगा, तो हम सेम यही रखेंगे। यदि चेंज होता तो मैं ये चेंज कर देता। ये देखिए यहाँ सेम है तो कोई इशू नहीं है। अब लेंथ भी यहाँ पे सेम है, ये भी सेम है। ये इसकी मैं बैक योक की बना ही देता हूँ। बैक योक में नेक विड्थ हो गया और मैं ये बैक क्रॉस बना देता हूँ, एक क्रॉस बैक, और यहाँ पे चेस्ट हो गया, ये बॉटम हो गया और यहाँ पे लाइन हो गया। अब इसको मैं यहाँ पे सेव कर लेता हूँ और मैं इसको लिख देता हूँ शर्ट 1024 था, मैं इसको सेव कर लेता हूँ। ये मेरा एक रूल बन गया। अब यहाँ पे सॉरी, ये एक मेरा ये जो था इसकी स्लीव की मैं कर लेता हूँ। तो ये मैं यहाँ पे क्लिक करके और ये मैं बाई शेप, बाई शेप, और ये जो मेरा है ये है मेरा, यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ लिख देता हूँ sleeve opening, sleeve opening, okay कर दिया। और एक यहाँ पे मैं कर देता हूँ, ये लिख देता हूँ स्लीट, स्लीव स्लीट। आप जो भी अपने हिसाब से जो आपको सुविधा लगे वो अपना बना सकते हैं लिख करके। ओके मैंने कर लिया और इसको सेव कर दिया। अब मैं इसको पूरी grading इसको मैं हटा देता हूँ, ये सारा grading रिमूव करता हूँ। यदि grading हमें किसी पार्ट की हटानी होती है तो grading पे यहाँ पे क्लिक करते हैं और क्लियर grading पे जाते हैं, क्लियर ऑल grading पे जाते हैं। तो कई लोगों को शक होता है कि पूरी फाइल के डिलीट नहीं, यहाँ पर जब आप जाओगे तो यहाँ से आप ऑप्शन पूछेगा ऑल पीस इन फाइल या करंट पीस। तो करंट पीस का करना है तो करंट करेंगे, ऑल फाइल में करना होगा तो ऑल फाइल करेंगे। और यदि पूरा सिलेक्ट करके करेंगे तो जितने सिलेक्टेड रहेगा वहाँ पे ऑटोमेटिक वो आ जाएगा।
ये कि ये ऑल सेलेक्टेड पीस की क्लियर करनी है, तो ये मैंने ऑल सेलेक्टेड पीस का कर दिया इस तरीके से। अब यहाँ पे मैं एफ टेन की ये जो और जो पॉइंट नेम और नंबर का था, इसकी नंबर का कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं यहाँ से यूज करूँगा, यहाँ अप्लाई पे एक बार क्लिक कर दूँगा और यहाँ से मैं सबसे पहले जो यूज करूँगा वो है हमारा नेक विड्थ। ये नेक विड्थ का, तो नेक विड्थ का ये मैंने किया और सेम ये मेरा इस पे अप्लाई हो जाएगा बैक पे। ये देखिए बैक और फ्रंट मैं दोनों एक साथ लेके चलूँगा और एक क्रॉस शोल्डर जो हमारा फ्रंट नेक ड्रॉप था वो मैं फ्रंट नेक ड्रॉप यहाँ से पूरा अप्लाई कर दिया। यहाँ से जो हमारा है back neck drop, back neck drop तो सेम है, तो एक क्रॉस शोल्डर जो हमारा है ये मैंने एक क्रॉस शोल्डर लिया और यहाँ से यहाँ तक फ्रंट पे ये पूरी अप्लाई कर दिया। उसके बाद है हमारा एक क्रॉस बैक है, एक क्रॉस बैक को मैं यहाँ पे अप्लाई कर दिया और मेरा है उसके बाद चेस्ट, चेस्ट के लिए मैंने यहाँ अप्लाई किया और यहाँ अप्लाई किया। और मैं चेस्ट यहाँ पे इसको भी ले आता हूँ। चेस्ट पे जो अप्लाई किया मैं यहाँ पे लाइन पे भी अप्लाई कर देता हूँ। और ये मेरा हो गया बॉटम। बॉटम जो यहाँ पे लिखा हूँ तो बॉटम की तरफ ये अप्लाई करूँगा और उसके बाद से लेंथ का चाहिए हमें, तो ये मैंने लेंथ का लिया और यहाँ पे ये क्लिक कर दिया। ऐसे ही यहाँ पे हमारा है, यह मेरा लेंथ का हो गया। देख पा रहे होंगे ये प्रॉपर grading हो रहा है। ये लाइन का यदि है तो वो मैं मैन मैनुअली आपको ये करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ का वहाँ पॉइंट पॉइंट वगैरह नहीं है। अब यहाँ पे हम चलते हैं बाजू में, तो ये बाइसेप की जो है ये बाइसेप का मैं यहाँ पे बाजू में ये कर देता हूँ और स्लीव ओपनिंग जो है वो यहाँ पे ये कर देता हूँ और स्लीव स्लीट जो है वो यहाँ पे ये कर देता हूँ और इसको भी कर देता हूँ, यहाँ ये कर दिया और इसको भी पूरा ये कर देता हूँ, ये ये और ये यदि मैं इधर की तरफ कर देता हूँ, चूँकि एक ही तरफ का मैं रूल फाइल बनाया हूँ, तो ये देखिएगा उल्टा हो जाएगा यह।
ये मेरा उल्टा हो जाएगा। तो इसको हम ऐसा कुछ नहीं करेंगे, यहाँ से मैं सिंपली grading में जाएंगे और यहाँ से आ, ये राइट क्लिक करके प्लस सेलेक्ट टूल कर लेते हैं और यहाँ कॉपी grading, यहाँ से कॉपी grading करेंगे और यहाँ पे ला करके और इसको पेस्ट कर देंगे। ऐसे ही यहाँ से कॉपी करके और इसको पेस्ट कर देंगे। ये देखिए मेरा प्रॉपर ये शर्ट की grading हो गई। और ये जो मेरी छुट्टी थी ये इसको भी यहाँ से ला करके और ये एक्स में ये grading कर देंगे। तो ये देखिए प्रॉपर मेरी grading हो गई। यहाँ पे एक ये छूटा हुआ है जो ये, तो ये एक क्रॉस बैक वाला ही होना था बट मैंने ध्यान नहीं दिया है, तो ये मेरा एक क्रॉस बैक का ये हो जाएगा इस तरीके से। अभी तो मैंने ग्रेड रोल बताया जो किस तरीके से ये grading किया हुआ है, इससे लेते हैं और साथ में ही grading करके बनाते हैं जब, तो मान के चलिए मेरा ये है और इस तरीके का जब होता है तो हमें grading किस तरीके का लेना, जैसे इसकी मैं grading पहले क्लियर कर लेता हूँ। ये मैंने grading क्लियर कर दिया। अब एक पॉइंट जो होता है इस पर मैं यहाँ से grading का निकाल लेता हूँ। ये पॉइंट होता है, यहाँ से मैंने grading यहाँ पे किया minus point one two five और इसी को यहाँ पे Create रूल करके यहाँ ये नेक विड्थ कर दिया और इसको ओके कर दिया। ऐसे ही मैं यहाँ पे मैंने लिया और यहाँ पे पॉइंट वन टू फाइव ये कॉपी करके और इसको ये मैंने रीडिंग ये कॉपी किया यहाँ, ये कॉपी और यहाँ से पूरा सेलेक्ट करके ये मैंने एक्स में पेस्ट कर दिया और इस पर क्लिक करके और मैंने यहाँ से Create न्यू रूल पे लेकर के यहाँ पे एफ आर टी नेक ड्रॉप और इसको मैंने ओके कर दिया। तो इस तरीके से साथ में भी आप grading करते हुए ये देख सकते हैं, साथ में भी आप grading करते हुए आप बना सकते हैं। या पहले से किया हुआ तो आप अलग-अलग जैसे भी हो आप सभी चीज़ के, आप जैसे मान के चलिए शर्ट का मैंने एक grading रूल बना लिया, एक पैंट का बना लिया, एक टॉप का, और जिस कैटेगरी का आप जब भी टॉप का करेंगे तो टॉप वाली grading रूल यूज करेंगे और ड्रेस जब करना होगा तो ड्रेस वाली। तो आप हर कैटेगरी का एक एक रूल बना के रख सकते हैं। और यदि आपको ड्रेस में अलग-अलग ड्रेस की होती है, जैसे मिडी लेंथ हो गया, शॉर्ट लेंथ हो गया, काल्फ नेक लेंथ हो गया और उसमें एंकल लेंथ हो गया, मैक्सी लेंथ हो गया, तो आप अलग अलग लेंथ में grading यदि उसमें तो वो भी आप सब अलग अलग अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं, करके और रख सकते हैं। आपका इसमें काफ़ी टाइम बच जाएगा। फ्रेंड, I hope ये आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और जो मैंने बताया वो आपको समझ में आया होगा। तो आप स्मार्ट वर्क करना सीखें, हार्ड वर्क पर डिपेंड ना रहें। प्लीज़ मेरे चैनल के साथ बने रहें, आपको और ऐसी लेटेस्ट वीडियो मिलेंगे और बहुत सारी जानकारियाँ मिलेगी जो आपको पैटर्न बनाने में काफ़ी हेल्पफुल होगा। आज के लिए धन्यवाद।